तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की, और आज हम डिस्कस करेंगे JEE Main 2024 का इक्वेशंस का ये बेहद शानदार सवाल। सवाल क्या कह रहा है? Let x1, x2, x3, x4 be the solutions of the equation. एक आपको बाई क्वाड्रेटिक दी गई है, यानी डिग्री 4 दी गई है, और वो है 4x4। एक बार लिखते हैं, 4x4 plus 8x cube minus 17x square minus 12x plus 9 is equal to 0। और आपसे कहा गया है 4 प्लस एक्स वन का square plus 4 plus x two का स्क्वायर, 4 प्लस एक्स थ्री का स्क्वायर, 4 प्लस एक्स फोर का स्क्वायर इसके बराबर है, तो m की वैल्यू क्या होगी। और भाई x1, x2, x3, x4 क्या है? x1, x2, x3 जो है वो ऊपर दी गई बाई क्वाड्रेटिक के रूट्स हैं, सॉल्यूशंस हैं, उसके आंसर्स हैं। ठीक है, तो एक तरीका तो है कि आप इसे हिट एंड ट्रायल से जो है वो चेक करें, माइनस वन डालेंगे सेटिस्फाई करेगा तो एक्स प्लस वन से आप इसे डिवाइड कर लीजिएगा, फिर और डालिएगा इसमें थ्री माइनस थ्री को सेटिस्फाई करेगा, फिर आप उसे सॉल्व करते रहिए। एक तरीका तो है। दूसरा तरीका क्या है कि इस बाई क्वाड्रेटिक को आप क्या लिख सकते हैं, जरा ध्यान से देखिएगा। इसे लिख सकते हैं आप, अगर इसके चार रूट हैं और इसका लीडिंग कोएफिशिएंट 4 है तो इसे आप लिख सकते हैं 4 times x minus x one, x minus x two, x minus x three, x minus x four. आप समझ गए ना भाई, एक क्वाड्रेटिक होती है ना, a x square plus b, ध्यान से सुनो, a x square plus b x plus c is equal to zero. उसे हम क्या लिखते हैं, a times x minus x one, x minus x two. जब एक्स वन एक्स टू उसके रूट्स होते हैं, ए यानी कि जब मल्टीप्लाई होगा तो सबसे पहले एक्स की पावर 4 आएगा, तो उसके साथ ये 4 तो आ जाए ना, क्योंकि यहां तो एक्स की पावर 4 के साथ 4 है ना, तो लीडिंग कोएफिशिएंट ए आ जाए, इसलिए हम ए को पहले मल्टीप्लाई कर लेते हैं। ठीक, समझ आया होगा। अच्छा, ये चीज इसके बराबर है। अच्छा, इसे देखने से क्या पता लग रहा है, ये आ रहा है 4 प्लस एक्स वन का स्क्वायर, ये एक्स वन है, ये माइनस में है, ये प्लस में आ रहा है, यहां 4 आ रहा है। तो हम एक काम कर सकते हैं, हम यहां पर आप सबने पढ़ा है a plus iota b into a minus iota b बराबर होता है a square plus b square के। कहीं ना कहीं साउंड कर रहा है ये वाला कॉन्सेप्ट लगने वाला, और अगर ये कॉन्सेप्ट लगने वाला है तो यहां पर तो पक्का 2 आना चाहिए, यहां तो पक्का 4 है ना, यहां पर कितना आना चाहिए, 2 आना चाहिए। इस बात को आप समझ रहे हो ना। तो ये x 4 समझ रहे हो, 2 आना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, 2 आना चाहिए, और हम तो आयोटा वाले केस की बात कर रहे हैं, तो हम एक काम करते हैं, x की वैल्यू को डालते हैं 2 आयोटा और माइनस टू आयोटा। तो दो वैल्यूज हम यहां से सब्सटीट्यूट करने वाले हैं, एक बार x को 2 आयोटा और एक बार x को माइनस का 2 आयोटा। थोड़ा सा कैलकुलेशन हमें करनी पड़ेगी, काम हमारा आसान हो जाएगा। जब हम 2 आयोटा डालेंगे, टू की पावर फोर सिक्सटीन हो जाएगा और आयोटा की पावर भी फोर हो जाएगा। जो आयोटा की पावर फोर हो जाएगा तो iota square minus one into minus one plus का वन हो जाएगा, प्लस एट, टू की पावर थ्री एट हो जाएगा, टू आयोटा डाल रहे हैं भैया, और आयोटा की पावर थ्री माइनस जो है आयोटा की पावर थ्री माइनस आयोटा हो जाएगा। आयोटा एक्स स्क्वायर की जगह टू आयोटा डाल रहे हैं तो ये हो जाएगा four iota square minus one हो जाएगा, तो ये प्लस हो जाएगा, माइनस का ट्वेल्व एक्स की जगह डाल रहे हैं टू आयोटा प्लस नाइन, सामने हो जाएगा four times two iota minus x one, two iota minus x two, two iota minus x three और two iota minus x four. तो ये हो जाएगा आपका sixty four minus sixty four iota plus sixty eight minus twenty four iota plus nine, और सामने वाली फोटो जो है वो एज इट इज जो है वो एकदम वापस से आ जाएगी। ठीक, तो अगर हम इसे सॉल्व करेंगे तो यह आ जाएगा चौसठ अड़सठ one thirty two plus nine one forty one minus eighty eight iota, ये बराबर आ जाएगा इस सेम फोटो के, ये इसके बराबर आ जाएगा। तो यहां से हमें एक जानकारी तो पता लग गई और हमें उतना टाइम नहीं लगा, एक जानकारी हमें मिल गई। अच्छा, एक बार माइनस का टू आयोटा डालते हैं। जब आप इसमें माइनस का टू आयोटा डालोगे तो ये बनेगा आपका फोर, माइनस का टू आयोटा प्लस का टू आयोटा इस केस में तो सेम ही है क्योंकि ये पावर फोर है, प्लस एट टाइम्स माइनस का टू आयोटा डालोगे तो माइनस का टू की पावर थ्री माइनस का एट हो जाएगा और आयोटा क्यूब जो है वो माइनस का आयोटा होता है तो ये प्लस आयोटा आ जाएगा। Minus seventeen x square, x की जगह आपने पुट किया टू आयोटा, टू आयोटा का स्क्वायर हो जाएगा फोर आयोटा स्क्वायर होता है आपका माइनस वन, तो ये हो जाएगा प्लस माइनस का ट्वेल्व, एक्स की जगह आपने पुट किया माइनस का टू आयोटा और प्लस का नाइन, और ये बराबर आएगा, बस जहां जहां टू आयोटा है वहां वहां माइनस टू आयोटा हो जाएगा। तो इस वाली पूरी बात को हम कैलकुलेट कर लेते हैं। तो ये हमारी बात कैलकुलेट होकर आ रही है sixty four plus sixty four iota plus sixty eight minus minus plus twenty four iota plus nine, तो ये आ रही है अड़सठ चौसठ नौ, ये तो वापस से वन फोर्टी वन आ गई है और ये हमारी वापस से एटी एट आयोटा आ गई है। तो ये हमारी बात बन के आ रही है one forty one plus eighty eight iota, और सामने तो ये फोटो हमारे सामने है ही। अब देखिएगा यहां कुछ होने वाला है। जब आप इन्हें आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, इन दोनों इक्वेशंस को जब आप आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बनेगा आपका फोर इंटू फोर सिक्सटीन, ये बनेगा a plus a plus iota b, a minus iota b, ये बनेगा a square plus b square. जब ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे तो फोर फोर सिक्सटीन जो कि डिवाइड में आ जाएगा। सामने क्या बचेगा, ध्यान से देखिएगा, ए माइनस, माफी चाहूंगा, आप इसे ऐसे देखिए जैसे लिखा हुआ है minus x one plus two iota, तो ये लिखा हुआ है ए प्लस आयोटा बी, और इसे समझिएगा ये लिखा हुआ है minus x one minus two iota. बस एक टर्म में दिखा देता हूं फिर काम हो जाएगा। ये लिखा हुआ है ए प्लस आयोटा बी और ये लिखा हुआ है ए माइनस आयोटा बी, तो ये आएगा a square plus b square, तो ये आ जाएगा एक्स वन का स्क्वायर रियल का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का square, a square plus b square, iota नहीं आएगा, बी स्क्वायर टू का स्क्वायर फोर आएगा, तो ये आएगा एक्स वन का स्क्वायर प्लस फोर, तो ये बनेगा आपका एक्स वन का स्क्वायर प्लस फोर, एक्स वन का स्क्वायर प्लस फोर। जब ये मल्टीप्लाई होंगे एक दूसरे में तो ये बनेगा एक्स टू का स्क्वायर प्लस फोर, एक्स थ्री का स्क्वायर फोर, एक्स फोर की पावर एक्स फोर का स्क्वायर प्लस फोर। तो ये आपकी सामने जो बनेगा वो रिक्वायर्ड बन जाएगा, एक्स वन का स्क्वायर प्लस फोर, एक्स टू का स्क्वायर प्लस फोर, एक्स थ्री का स्क्वायर प्लस फोर, एक्स फोर का स्क्वायर प्लस फोर, ये आपका रिक्वायर्ड बन जाएगा। अच्छा, ये जो सॉल्व करके आया है इस पूरे की वैल्यू आपको दी गई है 120, ये पूरा आपको दिया गया है 125 बटा सोलह एम के, 16 से 16 कट जाएगा। इस बात को आप सॉल्व करके देख लीजिएगा और आपको अपना रिक्वायर्ड आंसर 221 जो है उसकी प्राप्ति हो जाएगी। तो इसमें छोटा सा आप चाहें तो इसे हिट एंड ट्रायल मेथड से कर सकते थे, लेकिन करते वक्त टाइम लगा है। अगर आपको ये बात एक बार समझ में आ गई तब आपको समय नहीं लगेगा और ये कॉन्सेप्ट अच्छा है और इस बात को देख के पता लग रहा है यहाँ पर आप इसे आयोटा की टर्म्स में सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन भी आपको समझ में जरूर आया होगा।